थासब में 7 दुकाने हाथ जरजर लो दुकान वो गिर गई हैं लाकोज़न को से प्राप्त हो आई है कि जंच बाजु से में की अभाई है तो पानी के ये कि अभी जल भराव के स्थिति जो आप बोल रहे हैं तो चुकि हमें बरसाती पानी की भरने की स्थितिया ज्यादा आ रहे हैं इसके लिए हमारा अमला पूरा मौके पे ही गया हुआ है सभी जगह प्रति दिन जाते हैं टीम बना करके और सफाई की जा रहे हैं कुछ जगह पर यह देखा हुआ है कि लोगों ने उसको ढग दिया फर्ष से यह स्लैब डाल दिया जिस कारण से उसको सफाई करना समझो नहीं हो पा रहा है उसके लिए भी नागरिकों को दुगानगारों को संभाईश दे रहे हैं कि वह अपना फर्ष वाह से हटा लेते हैं तो हम उस नाली को प्रॉपर साफ कर पाएंगे अभी कितने दुगाने और जो खत्री के निसान में और क्या कारवाय की जारी अभी हमारे पास विजिट किया तो विजिट में ने देखा कि रत्पक 50 से 60 दुगाने हमारे पास ने और हैं जो की लगी हुई हैं हमारे तलाब क यह तकाल सभी को सूचित कर रहे हैं कि इन दुगानों को आज ही खाली कर दें 24 गंटी के भीतर क्योंकि ऐसी इस्तितियों में दुगटना होती है तो वहती खतरनाक होगी साथी हम नोगे पॉलिटेक्निक कॉलेज को भी पत्र लिखा हुआ है कि अपने तखनी के हमले को यह सब्सक्राइब करा लें कि यह जो बिल्डिंग्स बनी हुई है इस बिल्डिंग्स की अभी क्या संभावना है यहां हम दुगाने लगा सकते हैं संचरत कर सकते हैं अत्वा नहीं यदि वहां से रिपोर्ट आती है कि हम दुगाने संचरत नहीं कर सकते हैं बिल्डिंग की स् कॉंग्रेस की सरकार के समय का ये ब्रश्टतम उदाहरण है निर्मान का जिस समय पर इनकी ही नगरपाली का में उनके ठेकेदारों के द्वारा ये निर्मान जो की बहुत ही कमजोर निर्मान कहा जाता था और जिसकी शायद अरबाद में भारतीयता पार्टिरस असन आया तो पेनाल्टी भी इशू हुई है और कुछ कारवाहियां भी हम सबने की थी पर इस निर्मान को जो जरजर स्थिती में था उसको देखा जाना भी जलूरी था और इन लोगों को दुकानदारों को जो मेरी जानकारी में है दायर भी दी गई परन्तु शायद उनने खाली नहीं किया है और अब वो निर्मान हमारा घिर गया है वाकी वी के लिए भी सासन ने बेवन्विशित किया है अन्य जो निर्मान जो कवजोर है उन्ने लोगों को जानमाल की सुरच्छा व्यवस्ता की जाए है हमारी परात दूकता है झाल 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 झाल